हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 20 जून 2021 और आज के the Hindu newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या सीधा parivartan ias Academy टेलीग्राम पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले एक इन्फॉर्मेशन यहाँ पर हम देखेंगे, Rajasthan women vow to nurture green family करके एक यहाँ पर टाइटल दिया गया। ग्रीन फैमिली बेसिकली क्या है, प्लांटेशन को लेकर ये आर्टि-, आर्टिकल है या न्यूज़ कह सकते हैं, जिसमें ट्री प्लांट करने हैं। और तारानगर ब्लॉक है, वहाँ पर 33 पंचायत ने वॉलेंटियर लेवल पर इक्यावन सौ यानी फाइव वन हंड्रेड यानी फिफ्टी वन हंड्रेड जो है वो, आ, सैपलिंग करी है। ये एक, एक तरीके से पार्ट है हरित मरुभूमि ड्राइव का, और इसके लिए एक इम्पोर्टेंट डे को सिलेक्ट किया गया, world day to combat desertification and drought करके ये आर्टिकल दिया गया। राजस्थान की, अ, चूरू डिस्ट्रिक्ट का ये ब्लॉक है, तारानगर ब्लॉक, और वहाँ पर 5100 यानी 5100 ट्री जो है सै-, सैपलिंग की गई। यहाँ पर कई सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। फॉर एग्जांपल, ये इनिशिएटिव जो है पार्ट है यूनिक हरित मरुभूमि ग्रीन डेजर्ट लैंड का। अब इसमें कई लोगों के मन में ये सवाल होगा कि UPSC से कैसे रिलेटेड है, उनके बारे में भी हम पढ़ेंगे। ये जो कैंपेन हाईलाइट करता है क्रूशियल इंटरकनेक्शन को बिटवीन ह्यूमैनिटी एंड नेचर, और इसमें फैमिली कंसाइसनेस को लेकर जो है वो कहीं ना कहीं इनसेपरेबल पार्ट है कि ट्री को, अ, को लगाना, सैपलिंग करना, जिसमें plant, tree, leaves and the climate जो है वो इकोसिस्टम में जनरेट करता है एनवायरमेंटल सेंसिटिविटी एंड एम्पावरमेंट को, राइट। यहाँ के जो, अ, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर है संत कुमार मीणा, उन्होंने ये कहीं ना कहीं इनॉग्रल प्रो-, प्रोग्राम के अंदर पार्टिसिपेशन किया। इसके अलावा अब बात करते हैं इसमें UPSC पर्सपेक्टिव से क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है। पहला, इसके अंदर जो डेजर्ट स्पीसीज है, देखिए प्लांटेशन में या भारत के अंदर जो क्लाइमेट के हिसाब से अलग-अलग प्लांटेशन की जाती है और अलग-अलग एरिया के अंदर अलग-अलग टाइप्स के जो है पेड़ आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पर ये जो, अ, डेजर्ट स्पीसीज है या भारत के रेगिस्तान वाले एरिया में जो सबसे ज़्यादा इस तरह की स्पीसीज जिसमें खेजड़ी, रोहिड़ा, नीम, बेर और शीशम, इस तरह के प्लांट आपको देखने को मिलेंगे। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। जैसे अगर आप क्लाइमेट के हिसाब से ट्रीज़ को डिवाइड करेंगे ट्रॉपिकल ट्रॉपिकल एरियाज़ में या सब ट्रॉपिकल एरियाज, या आप देखते हैं इसमें ट्रॉपिकल फॉरेस्ट या एक तरीके से deciduous forest, Himalayan forest, alpine forest, अलग-अलग लेवल पर अलग-अलग ज्योग्राफिकल कंडीशन के बेसिस पर अलग-अलग प्लांट्स आपको देखने को मिलेंगे। इनके अलावा इस पूरे इनिशिएटिव को जो है वो एक तरीके से हेड किया या एक तरीके से इसको लीड किया श्याम सुंदर जानी, ये एक प्रोफेसर हैं, उनके द्वारा ये लीड किया गया। एक तरीके से इस तरह के जो एग्जाम्पल है वो कोट किए जा सकते हैं केस स्टडी टाइप में, और इनका बेसिकली, अ, एक तरीके से आइडिया ये था कि फैमिली फॉरेस्ट्री के थ्रू लोगों को प्रमोट किया जाए। और ये इंटरेस्टिंग ये है क्योंकि वेस्टर्न राजस्थान में अब अगर आप देखेंगे डेजर्टिफिकेशन बहुत ज़्यादा है और बड़े लेवल पर डेजर्ट से आप देखेंगे, इस फोटोग्राफ में ही आप देखेंगे कि आपको केवल कुछ ही पेड़ नज़र आएंगे। और अगर इतने बड़े लेवल पर प्लांटेशन किया जाता है, इवन यहाँ पर ये भी ध्यान रखा जाएगा कि जब तक ये छोटा सा पौधा एक तरीके से प्रॉपर पेड़ के रूप में कन्वर्ट नहीं हो जाएगा, वहाँ की पंचायत की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। तो ये एक इंटरेस्टिंग ड्राइव है गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान या राजस्थान की इन पंचायतों के द्वारा। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे no rise in black money करके दिया गया एक टाइटल दिया गया है स्विस bank के अंदर। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस अफेयर ने ये बोला है कि भारत में अभी या इस तरह का कोई सिग्निफिकेंट पॉसिबिलिटी नहीं है कि स्विस bank के अंदर या स्विट्ज़रलैंड का जो स्विस नेशनल bank है वहाँ पर डिपॉजिट जो है अनडिक्लेयर्ड अमाउंट जो है वो एक तरीके से इंक्रीज हुई है। स्विस bank के अंदर जो अनडिक्लेयर्ड इनकम ऑफ इंडियंस है वो कहीं ना कहीं हो सकता है इंक्रीज हो, लेकिन इसके बारे में रेलेवेंट फैक्ट्स और पॉसिबल रीजन जो है वो कहीं ना कहीं अभी गवर्नमेंट के पास नहीं है। और इसको लेकर मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने एक तरीके से ये बोला कहीं ना कहीं इसको जो एक पॉसिबिलिटीज़ है उसको कहीं ना कहीं नकारा है या उसको एक्सेप्ट नहीं किया है या उसकी जो पॉसिबिलिटी है उसको कहीं ना कहीं एक्सेप्ट नहीं किया। इसके अलावा जो क्लेम किया जाता है कि भारत की जो भारत के कई सारे लोग हो सकते हैं जिनका पैसा स्विस bank के अंदर है और इसके पीछे रीज़न हो सकता है इंक्रीज्ड बिजनेस ट्रांजैक्शन, यानी ज़रूरी नहीं कि स्विस bank के अंदर जो पैसा हो वो केवल ब्लैक मनी ही होगा, कई लोगों के अकाउंट हो सकते हैं जो बिल्कुल टैक्स के बाद भी वहाँ पर डिपॉजिट करवा सकते हैं। यानी सारा पैसा जो स्विस bank के अंदर है वो ब्लैक मनी उसको कंसिडर करना ये भी सही नहीं है। लेकिन ये कुछ कंसर्न है या कुछ रिपोर्ट्स ये बताती है कि वहाँ पर पोस्ट 2019 या 2019 के बाद इंक्रीज हुए डिपॉजिट्स को लेकर। इसके बाद इस पेज पे, फ्रंट पेज पे कोई खास इन्फॉर्मेशन नहीं है। एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने इनवाइट किया 14 जम्मू एंड कश्मीर के लीडर्स को कि वो प्राइम मिनिस्टर से मिले और डिस्कशन कर सकते हैं जम्मू एंड कश्मीर को लेकर। इसके बारे में डिस्कशन किया गया, ये इसके बारे में एक छोटी सी रिपोर्ट है। इसके बाद पेज नंबर छः, पेज नंबर छः पे भी इस, वही सेम चीज़ें बताई गई, no rise in black money in Swiss bank की स्विस bank के अंदर आ, कोई इस तरह का इंक्रीज नहीं हुआ है। ये एक इन्फॉर्मेशन दी गई स्विस नेशनल bank के अंदर जो इंक्रीज होता है या जो पैसे में इंक्रीज हुआ इस तरह की रिपोर्ट्स के बारे में इन्फॉर्मेशन जो है वो आ, इसको लेकर फाइनेंस मिनिस्टर ने डिक्लाइन किया है, डिनाई किया है कि अनडिक्लेयर्ड इनकम जो है इंडियन डिपॉजिट्स की वो वहाँ पर इंक्रीज़ हुई है। इसके अलावा इंडियन एयरफोर्स ने ये बोला कि वो चाइना से जी जो भी चैलेंज होगा उसको फाइट करने के लिए रेडी है। इस तरह की छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन, लेकिन दो इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है UPSC के पर्सपेक्टिव से। पहली, अजीत डोभाल जो कि हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं और पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र ये अटेंड करेंगे शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन मीटिंग को दुशांबे ताजिकिस्तान के अंदर ये मीटिंग होने वाली है। यहाँ पर आप देखेंगे ताजिकिस्तान और ताजिकिस्तान की जो कैपिटल है दुशांबे, यहाँ पर मीटिंग होने वाली है नेशनल शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की। शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो टोटल इसमें एट कंट्रीज हैं, जिसमें रशिया एंड चाइना, यहाँ पर आप देखेंगे रशिया एंड चाइना, इसके अलावा फोर सेंट्रल एशियन कंट्रीज होंगी जिसमें कजाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, किर्गिस्तान और ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान इसका पार्ट नहीं है, ध्यान रखना। इसके अलावा पाकिस्तान और इंडिया, राइट। आप लोगों के लिए दो सवाल है। पहला, भारत और पाकिस्तान एक साथ मेंबर बने थे तो कौन से साल भारत और पाकिस्तान शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर बने थे, वो आपको नीचे कमेंट करना। और सेकंड जो है, भारत और बाकी सॉरी शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है, ये आप नीचे कमेंट करेंगे। दो क्वेश्चन, राइट। इसमें क्या भारत और पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र जो हैं वो मिलेंगे, इसको लेकर भी डिबेट है, लेकिन ऑफिशियली कोई भी शेड्यूल जो है जारी नहीं किया गया। ताजिकिस्तान के अंदर ये मीटिंग होने वाली है और पाकिस्तान के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र है मोईद यूसुफ, वो भी इसको अटेंड करेंगे। इनके अलावा अगर आप देखेंगे तो भारत और पाकिस्तान ने रिसेंटली कई सारी इनिशिएटिव हुए हैं, जैसे कई सारी रिपोर्ट है कि भारत और पाकिस्तान के बीच में बैक चैनल बातचीत हुई है, लेकिन ऑफिशियली इसको ना तो एक्सेप्ट किया गया ना डिनाई किया गया। इसके अलावा लाइन ऑफ कंट्रोल पर सीज़ फायर एग्रीमेंट हुआ कि दोनों कंट्री जो है वो सीज़ फायर करेंगी या जो पहले से एग्रीमेंट है उसको एक तरीके से इनिशिएट करना, आगे बढ़ाना। इसके अलावा जो तेईस जून को नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र के बीच में मीटिंग हुई थी, सॉरी तेईस जून को मीटिंग होने वाली नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र या जो एट कंट्रीज़ के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र उनके बीच में, और इसमें कई सारे इश्यूज़ पर डिस्कशन किया जा सकता है। सबसे इंपॉर्टेंट है रेड्स करके, यानी रीजनल एंटी टेरर स्ट्रक्चर, ये ध्यान रखेंगे। इसके अलावा शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की इसी साल जॉइंट एक्सरसाइज होने वाली है पाकिस्तान के अंदर, उसमें भारत की फोर्स जो है, ट्रूप्स जो उसमें पार्टिसिपेट करेगी। इनके अलावा क्या भारत और पाकिस्तान के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र है वो मिलेंगे? सितंबर 2020 के अंदर शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में जो एनएसए नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र की एक मीटिंग हुई थी, उसमें भारत के जो national security adviser Ajit Doval साहब, उन्होंने एक तरीके से मीटिंग को छोड़ दिया था, बिकॉज पाकिस्तान के जो ये स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव या स्पेशल असिस्टेंट की तरह मिस्टर यूसुफ ने पार्टिसिपेट किया था और उन्होंने एक मैप जो बैकग्राउंड में लगाया जिसमें इंडियन टेरिटरी, जिसमें जूनागढ़ और जम्मू एंड कश्मीर को जो है पाकिस्तानी टेरिटरी का पार्ट दिखाया गया, उसके तुरंत बाद जो है हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र ने मीटिंग छोड़ दी थी।
इसके बाद यहाँ पर बात की जा रही है कि ये टोटल इसमें एट कंट्रीज़ के बारे में अगेन रिपीट में बताया गया। अफ़गानिस्तान और ईरान जो कि ऑब्जर्वर स्टेट है वो शायद ही पार्टिसिपेट करें और ये मीटिंग अपने आप में यूनिक होने वाली है। क्यों यूनिक होने वाली है? क्योंकि ये मीटिंग होगी शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, जब भारत और पाकिस्तान के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र होंगे आमने सामने होंगे। और इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि इस मीटिंग से पहले जो है जम्मू एंड कश्मीर के जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं वो हमारे प्राइम मिनिस्टर से मिलेंगे। और ये भी अपने आप में इंटरेस्टिंग है कि आर्टिकल 370 को हटाने के बाद वहाँ पर सिचुएशन को नॉर्मलाइजेशन करने, फिर से इलेक्शन करवाने और प्रॉपर अभी क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर यूटी है उसको प्रॉपर स्टेटहुड का दर्जा देने को लेकर भी डिस्कशन जो है वहाँ पर किया जाएगा। इसके बाद इसी पेज पे एक और इन्फॉर्मेशन है, India abstain on resolution on Myanmar. Myanmar को लेकर यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में एक रेजोल्यूशन लेकर आया गया जहां पर इंडिया ने अब्सटेन किया है। हमने दो बार देखा, पहला श्रीलंका के कॉन्टेक्स्ट में कि भारत ने ना तो श्रीलंका को सपोर्ट किया था ना ही कहीं ना कहीं उनको अगेंस्ट वोट किया था। इसी तरीके से म्यांमार में भी हमने ना सपोर्ट किया और ना ही उनके फेवर में वोट किया। और यहाँ पर एक रेजोल्यूशन को लेकर लाया गया। इस रेजोल्यूशन को 119 यानी 119 कंट्री ने, मेंबर स्टेट ने वोट किया फेवर में और 36 नेशन जिसमें इंडिया भी इंक्लूड है उन्होंने इसके न फेवर में ना अगेंस्ट वोट किया, जिसमें India, Bangladesh, Bhutan, China, Laos, Nepal और थाईलैंड ये कंट्रीज आती हैं। रशिया भी अपने आप से कह सकते हैं कि इसने भी वोट नहीं किया। बेलारूस वो कंट्रीज जिन्होंने इस रेजोल्यूशन के अगेंस्ट वोट किया। बेलारूस वही कंट्री जो अभी न्यूज़ में थी एयरप्लेन हाईजैक को लेकर और जर्नलिस्ट को डिटेन करने को लेकर। इसके अलावा अगर आप देखेंगे यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में इस रेजोल्यूशन को लेकर हमारे जो परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव है यूनाइटेड नेशन में टी एस त्रिमूर्ति, उन्होंने बोला कि ये रेजोल्यूशन जो टेबल किया गया यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के अंदर ये बहुत जल्दबाजी में लाया गया, कोई एडिक्वेट कंसल्टेशन नहीं किए गए कंट्री से और ये जो है वो एक तरीके से कोई मददकारी नहीं होगा, काउंटर प्रोडक्टिव नहीं है। और जो आसियान कंट्री एक तरीके से म्यांमार के अंदर सॉल्यूशन ढूंढने का कोशिश कर रहे हैं, प्रयास कर रहे हैं, उसको भी कहीं ना कहीं काउंटर करता है या नुकसान पहुंचाता है। इसलिए भारत इसमें वोटिंग के अंदर पार्टिसिपेशन जो है वो नहीं करेगा। इसके बाद पेज नंबर सेवन पे एक इन्फॉर्मेशन, जम्मू एंड कश्मीर का डीलिमिटेशन पैनल है उसने काम करना शुरू कर दिया। डीलिमिटेशन बेसिकली क्या है, डीलिमिटेशन कमीशन भी होता है जिसमें असेंबली सीट्स या पार्लियामेंट्री सीट्स को लेकर कि उसमें एक्सटेंड किया जाए नहीं किया जाए, या आप देखेंगे कि उसमें कुछ इम्प्रूवमेंट या पॉपुलेशन या सेंसस के बेसिस पर इंक्रीज़ करने को लेकर जनरली डिलिमिटेशन कमीशन होते हैं। क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर को जो है वो दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया था, यूटी जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख यूटी। इसके बाद जम्मू एंड कश्मीर की यहाँ पर पर्टिकुलर बात की जा रही है कि डेमोग्राफिक और टोपोग्राफिक इन्फॉर्मेशन जो है इसको लेकर वहाँ के जो डिप्टी कमिश्नर है उनको लिखा गया है कि आप इसके बारे में कंसल्टेशन करिए, और जो डीलिमिटेशन कमीशन है जो कि काम करेगा इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर, क्योंकि आने वाले टाइम में जम्मू एंड कश्मीर के अंदर इलेक्शन भी होने वाले हैं, फुल स्टेटहुड का दर्जा भी वहाँ पर दिया जाने वाला है। जम्मू एंड कश्मीर जो है वो 2002 और 2008 के अंदर जब डिलिमिटेशन देश भर में हुआ तब जम्मू एंड कश्मीर में डिलिमिटेशन नहीं हुआ था, इसीलिए परिसीमन आयोग इसको बोलते हैं, या आप इसको बोल सकते हैं कि परिसीमन या एक तरीके से बाउंड्री को फिर से डिसाइड करना कि अगर स्टेट के अंदर असेंबली सीट्स या पार्लियामेंट्री सीट्स को इंक्रीज़ करने के बारे में आ, कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, उन सब चीज़ों के बारे में डिस्कशन करता है। और इंटरेस्टिंग बात यह कि इसके जो डिसीजन होते हैं ये बाउंडिंग होते हैं, इसमें कुछ चेंज नहीं किए जा सकते। इनके अलावा आपसे सेकंड क्वेश्चन है, डीलिमिटेशन कमीशन या परिसीमन आयोग का जो एक तरीके से आप न्यूज़ में सुनते हैं या इसके बारे में कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविज़न के अंदर कौन से आर्टिकल के अंदर डीलिमिटेशन कमीशन या परिसीमन आयोग के बारे में मेंशन, उसके बारे में ज़रूर नीचे कमेंट करना। इसके बारे में अगर आप देखेंगे ये जो कमीशन है इसको चेयर कौन करते हैं, इसको चेयर करेंगे ये रिटायर्ड जस्टिस है रंजन प्रकाश देसाई, और इसमें दो अदर मेंबर इंक्लूड हैं। इनके अलावा फाइव एसोसिएट मेंबर जो हैं, यानी आप देखेंगे यूनियन मिनिस्टर जितेंद्र सिंह, जुगल किशोर, इसके अलावा national conference leader doctor Farooq Abdullah, Hasnain Masoodi MP है जो, और मोहम्मद अकबर लोन, ये जो है ये एमपी हैं वहाँ के जो इसके अंदर पार्टिसिपेट करते हैं। आने वाले टाइम में जम्मू एंड कश्मीर के अंदर इलेक्शन करवाना, असेंबली इलेक्शन करवाना, फुल स्टेटहुड का दर्जा देना, इन सब चीज़ों के लिए ज़रूरी है कि टाइम पर जो है डिलिमिटेशन हो, और इसीलिए ये जो कमीशन उसने अपना काम करना शुरू किया है। इससे अगर आप रिलेट करेंगे तो भारत के अंदर पार्लियामेंट की जो सीट्स है 2026 तक जो है लिमिट की गई है या 2026 के बाद चेंज होने वाली है। इसका मतलब ये है कि भारत के अंदर जो सेंट्रल लेवल पर सेंट्रल सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट या पार्लियामेंट की बिल्डिंग जो बनाई जा रही है उसको लेकर जो डिबेट हो रहे कि कि क्या इस पेंडेमिक के दौरान भारत के अंदर ज़रूरी था पार्लियामेंट की नई बिल्डिंग बनाना, इसको लेकर भी डीलिमिटेशन कमीशन इसलिए इम्पोर्टेंट है कि 2026 के बाद सीट जो है पार्लियामेंट लेवल पर भी या सेंट्रल लेवल पर लोकसभा राज्यसभा की भी इंक्रीज होने वाली है। तो इसका रिलेशन जो है वो डेफिनेटली स्टेट की जो सीट्स है उस पर भी पड़ेगा, क्योंकि पॉपुलेशन का या सेंसस का जो डेटा है वो इसमें प्रीवियस सेंसस का यूज़ किया जा सकता है, जिसमें नंबर डेफिनेटली इंक्रीज होगा तो सीट्स को भी इंक्रीज़ किया जा सकता है।
इसके बाद page number nine, page number nine पे सबसे पहले दो इन्फॉर्मेशन दी गई जो कि बिल्कुल ईरान के अंदर प्रेसिडेंट्स इलेक्शन हुआ और ईरान के अंदर जो इलेक्शन हुआ उसके अंदर इब्राहिम रईसी करके इनका नाम है, इनको विक्ट्री हासिल हुई। लेकिन इस विक्ट्री के अंदर इन्होंने इनको 62% वोट मिले। इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि पहली बात तो जो मॉडरेट प्रेसिडेंट थे हसन रूहानी, उनको बार किया गया कि आप नहीं थर्ड टाइम इलेक्शन नहीं लड़ सकते। इनके अलावा जो मेन मेन लीडर थे उनको इलेक्शन लड़ने नहीं दिया गया। इसके अलावा कई लोगों ने विड्रॉ कर लिया था, यानी ऐसा इलेक्शन प्रोसेस जिसमें वन साइडेड से विक्ट्री की मेन एक लीडर नज़र आएगा और उसके सामने इनकी जीत लगभग लगभग तय थी। तो यहाँ पर जो डेमोक्रेटिक प्रोसेस है वो इतना प्रैक्टिकल नज़र नहीं आया, क्योंकि जब आप ओपोजिशन पॉलिटिकल लीडर्स को या ओपोजिशन लीडर्स को ही आ, कहीं ना कहीं उन पर कुछ प्रतिबंध लगा देंगे या उनको इलेक्शन नहीं लड़ने देंगे, तब कहीं ना कहीं जो प्रोसेस होता है डेमोक्रेसी में वो प्रॉपर फॉलो नहीं किया गया। लेकिन बात करते हैं इसी इलेक्शन के अंदर या इनके सामने चैलेंज क्या है, या ये आप पहले देखेंगे जुडिशरी के हेड रहे हैं या चीफ जस्टिस भी रहे हैं, लेकिन इनके सामने जो चैलेंज होने वाले हैं, क्योंकि ईरान की इकोनॉमी जो है सैम्बल कर ली कर रही है, यानी एक तरीके से स्ट्रगल कर रही है, लड़खड़ा रही है। इसके अलावा न्यूक्लियर डील को लेकर नेगोशिएशन चल रहा है, यूनाइटेड स्टेट्स से कैसे रिलेशन हो गए, और मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है कि खुद इनकी कंट्री में ईरान के अंदर जो है ये कहीं ना कहीं मास लोगों के द्वारा बड़े लेवल पर प्रोटेस्ट हो रहा है, उसको कैसे काउंटर करेंगे, ये अपने आप में चैलेंजिंग है। हालांकि इन्होंने प्रॉमिस किया कि वो पावर्टी एंड करप्शन को हटा देंगे, ह्यूमिलिटेशन और डिस्क्रिमिनेशन को ख़त्म कर देंगे, लेकिन अब समय है कि ये अपना काम करें या जो इन्होंने बोला है इलेक्शन कैंपेन के अंदर उसको आ, कहीं ना कहीं इसको एग्जीक्यूट करें। इसके अलावा यहाँ पर एक इन्फॉर्मेशन देखेंगे, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने ऑफिशियली अनाउंस किया है कि गिनी से जो इबोला है, इबोला आउटब्रेक वो ख़त्म हो चुका है। आपने देखा होगा 2013 से 16 के बीच में एक आउटब्रेक जो है न्यूज़ में रहा था, जो कि गिनी, सीरा लियोन और लाइबेरिया। ये क्वेश्चन UPSC ने प्री में पूछा भी था कि इन पर्टिकुलर कंट्रीज़ में जो है इसकी प्रेजेंस देखने को मिली थी, जो इबोला आउटब्रेक हुआ था। इसी कॉन्टेक्स्ट में डब्ल्यू एच ओ ने अनाउंस किया कि गिनी से जो है ऑफिशियली वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने अनाउंस किया कि ये आउटब्रेक अब ख़त्म हो चुका है या ये एंड हो चुका है। और 2021 के अंदर लगभग 21 लोगों की, सॉरी 12 लोगों की इसकी वजह से डेथ हुई थी। इसके बाद यहाँ पर एक और छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, यूरोपियन यूनियन के जो लीडर्स हैं उन्होंने बोला है कि लेबनान जो है और ज़्यादा सैंक्शन फेस कर सकती है। लेबनान वो कंट्री है इस टाइम पे जो कि वर्ल्ड bank के अकॉर्डिंग वर्ल्ड का वर्स्ट इकोनॉमिक क्राइसिस जो है फेस कर रही है एटी फिफ्टी के अंदर। तो इसमें ये बताया गया कि वहाँ पर एक तरीके से आईएमएफ से डब्ल्यू एफ डब्ल्यू बी से डील जो करनी चाहिए ताकि इस तरह की सिचुएशन वहाँ पर ना हो।
लेबनान के अंदर अगर आप देखेंगे 2020 के अंदर लेबनान की कैपिटल बेरूत जो है वहाँ पर एक विस्फोट हुआ, एक्सप्लोजन हुआ और उसके जस्ट बाद वहाँ पर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी आप देखेंगे और उसका रिजल्ट क्या है, उसका रिजल्ट ये है कि डोमेस्टिक क्राइसिस देखने को मिल रहा है। और यूरोपियन यूनियन ये बोल रहे हैं कि इन्होंने सेल्फ इम्पोज्ड क्राइसिस जो क्रिएट किया है, यानी ये कोई एक्सटर्नल फैक्टर के द्वारा या अब्रोड के द्वारा कोई इन पे क्राइसिस नहीं हुआ, बल्कि इन्होंने खुद क्रिएट किया है। और इसी वजह से ये बोल रहे हैं कि आप इसका सोल्यूशन ढूंढिए, अदरवाइज आपके ऊपर जो है वो प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं, सैंक्शन लगाए जा सकते हैं। यूरोपियन यूनियन का ये एक तरीके से स्टेटमेंट दी गई है। लेबनान के बारे में आपको ये पता होना चाहिए कि बेरूत के अंदर जो एक्सप्लोजन हुआ था या विस्फोट हुआ था उसके अंदर कौन सा केमिकल जो है यूज़ किया गया था, ये इंपॉर्टेंट है। और दूसरा, यहाँ पर मेडिटेरेनियन सी या भूमध्य सागर से जितनी भी कंट्री बॉर्डर शेयर करती है इन सब के बारे में ज़रूर पता करें, बिकॉज कई बार UPSC ने सवाल पूछा है, जैसे जॉर्डन के कॉन्टेक्स्ट में पूछा है, और कई साथी ये बोलते हैं कि ये जो चीज़ें होती है ये आपको कैसे पता। 2011 से 2020 के UPSC प्री या मेंस के क्वेश्चन का एनालिसिस करना और उसके जस्ट बाद ये बताना कि ये क्वेश्चन पूछा गया है कि नहीं पूछा गया है। एक क्वेश्चन हुआ था भूमध्य सागर से कौन सी कंट्री जो है बाउंड्री शेयर नहीं करती, तो वो आंसर था जॉर्डन करके, राइट। तो इस तरह के सवाल होते हैं और आने वाले टाइम में पूछे जा सकते हैं, तो इनके लिए आपको रेडी रहना पड़ेगा, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी मैपिंग की। ऐसा नहीं कि एक दिन में आपको मैपिंग जो है पूरी प्रिपेयर हो जाएगी, आपको कंटिन्यू एफर्ट करने पड़ेंगे। इसके बाद पेज नंबर टेन और पेज नंबर टेन पे जो है साइंस एंड टेक्नोलॉजी के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। सबसे पहले बताया गया लेफ्ट हैंड साइड जो फोटोग्राफ है बाईपासिंग बैरियर करके एक आर्टिकल दिया गया है। A major challenge in the treatment of neurological disorder के अंदर ब्लड ब्रेन बैरियर जो है उसको लेकर ये टाइटल दिया गया और इसमें बताया गया कि इसके अंदर एक ट्रांसपोर्टर जो है प्रोटीन मॉलिक्यूल जिसको बोला जाता है M F M F S D two A जो कि ओमेगा थ्री एस जो है वो उसको पुल करता है। ये एक इम्पोर्टेंट ब्लड ब्रेन बैरियर की तरह नज़र आएगा और ये स्टडी हेल्प करती है कि अगर ये मॉलिक्यूल मॉलिक्यूल जो है वो सजेस्ट करती है कि अगर इसकी बेटर अंडरस्टैंडिंग होती है तो ये जो ब्रेन के अंदर ड्रग डिलीवरी जो होती है, दवाई को एग्जैक्टली जहाँ पर फंक्शन करना चाहिए, जहाँ पर रिक्वायरमेंट है, उसमें मदद कर सकती है। इसी तरीके से लिंक करती है नैनो टेक्नोलॉजी। नैनो टेक्नोलॉजी का भी यही फंक्शन होता है कि टारगेटेड ड्रग डिलीवरी के अंदर मदद कर सकती है। इसके अलावा इसी पे छोटी सी एक इन्फॉर्मेशन है, सीडिंग ए जाइंट करके एक आर्टिकल दिया गया है। सुपर मैसिव ब्लैक होल जो हैं जिनके मासिस जो है मिलियंस में हो सकती है, बिलियंस टाइम्स हो सकती है सन के कंपेयर में, और उसी के कॉन्टेक्स्ट में कि सेंटर ऑफ आवर गैलेक्सी जो है और इसके ए मिलियन सोलर मासेज ये कहीं ना कहीं बिलीव किए जाते हैं कि वो एग्जिस्ट करते हैं वेरी अर्ली यूनिवर्स के अंदर। और इसके अलावा इनके फॉर्मेशन को लेकर, मैकेनिज्म को लेकर एक साइंटिस्ट जो है वो कहीं ना कहीं जो क्या इसकी एक तरीके से पॉसिबिलिटी हो सकती है। दूसरा, जो एस्ट्रोफिजिकल जर्नल के अंदर जो आर्टिकल पब्लिश हुआ उसके अंदर कि इसके अंदर जो कोलैप्स होगा डार्क मैटर हेलो के अंदर, इसके द्वारा जो है वो सीडेड हुआ हो सकता है, राइट। इसके अलावा इसी पेज पे जो एक और आर्टिकल है, are you are your staple rice and wheat losing their nutrients, यानी भारत के अंदर क्या राइस और वीट की जो वैरायटीज़ है उनके अंदर न्यूट्रिएंट्स जो है उनकी कमी हो रही है, इसको लेकर आर्टिकल दिया गया। One reason could be that the rate of yield increase is not compensated by the rate of nutrient uptake by plants, यानी भारत के अंदर चावल और गेहूं के अंदर जो है इनके अंदर एक तरीके से प्रोडक्शन कैपेसिटी तो इंक्रीज़ हुई है, लेकिन इसमें न्यूट्रिएंट्स की जो कैपेसिटीज है या न्यूट्रिएंट्स का जो लेवल है वो इंक्रीज़ नहीं हुआ है। दूसरा रीज़न ये हो सकता है कि सोइल सपोर्टिंग प्लांट जो है वो कहीं ना कहीं low in plant available nutrient के मामले में प्लांट जो अवेलेबल है उसमें न्यूट्रिएंट जो होते हैं उसमें लो लेवल पर अभी अवेलेबल है। राइस जो भारत के अंदर डोमेस्टिकेट किया गया था टेन थाउजेंड ईयर पहले, यानी लगभग दस हज़ार साल पहले, अभी भारत के अंदर एक तरीके से इम्पोर्टेंट स्टेपल फूड की तरह आपको नज़र आएगा। तीन बिलियन पीपल जो है वो एक उनके लिए एक इम्पोर्टेंट फूड की तरह या एक तरीके से इम्पोर्टेंट सोर्स की तरह पूरी दुनिया में देखने को मिलेगा। इनके अलावा इसकी जो डेंसिटी है इसी चीज़ को लेकर भारत के अंदर रिसर्च करवाया गया, जिसमें Indian Council of Agriculture Research है, इसके अलावा यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनके द्वारा इसमें किसी भी राइस के अंदर जिंक और आयरन और वीट के अंदर जो न्यूट्रिएंट्स है उनको लेकर एनालिसिस किया गया। इसमें कई सारी वैरायटीज़ को कंसिडर किया गया, जैसे राइस की सिक्सटीन वैरायटीज़ और वीट की एटीन वैरायटीज़ है। इसी कॉन्टेक्स्ट में जीन bank के अंदर जो मेंटेन किया गया कि Indian Council of Agriculture Research, National Rice Research Institute, इसके अलावा राइस रिसर्च सेंटर स्टेशन और Indian Council of of Agriculture Research, Indian Institute of Wheat and Barley Research, इनमें कहीं ना कहीं एक तरीके से एनालिसिस किया गया और इनकी जो फाइंडिंग है या इनकी जो एक तरीके से रिसर्च है वो ये बोलती है कि भारत के अंदर डेफिनेटली जो है वो कहीं ना कहीं एक राइस और वीट का जो प्रोडक्शन है वो इंक्रीज हुआ है, लेकिन न्यूट्रिएंट्स के मामले में नाइनटीन सिक्सटी से टू थाउजेंड, टू थाउजेंड से टू थाउजेंड टेन इसमें अलग-अलग लेवल पर आप देखेंगे न्यूट्रिएंट्स का लेवल जो कम हुआ है। इसमें कई सारे रीजन हो सकते हैं। पहला एक डाइल्यूशन इफेक्ट हो सकता है। डाइल्यूशन इफेक्ट का मतलब क्या है कि डेफिनेटली जो प्रोडक्शन है वो तो इंक्रीज हुआ लेकिन कंपनसेट नहीं हो पा रहा है एज़ कंपेयर टू प्रोडक्शन। यानी फॉर एग्जांपल अगर पहले आप देखेंगे टेन क्विंटल गेहूं होती थी तो वो इंक्रीज हुई, लेकिन उसके कंपेयर में न्यूट्रिएंट्स की वैल्यू जो है वो इंक्रीज नहीं हुई है। ये एक मेजर कंसर्न भी है। और क्योंकि अगर प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं होगा तो उसकी वजह से हेल्थ पर नेगेटिवली असर होता है और जिंक और आयरन एक इम्पॉर्टेंट सोर्स है। अगर ये सोर्स नहीं होंगे तो माल न्यूट्रिशन जैसी प्रॉब्लम हो सकती है और ग्लोबल हंगर इंडेक्स के अंदर भारत की रैंकिंग जो है वो बहुत अच्छी नहीं है, जो इंडिकेट करता है कि भारत के अंदर अभी भी माल न्यूट्रिशन जो एक मेजर प्रॉब्लम है।
इसके बाद पेज नंबर 11 पे फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन के अंदर कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई और यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहले आर्टिकल दिया गया है row over study on bat viruses Nagaland करके एक आर्टिकल दिया गया है। इस आर्टिकल के अंदर डिस्कशन किया गया है कि 2019 के अंदर एक स्टडी को लेकर जो कंट्रोवर्सी अब देखने को मिलती है नागालैंड के अंदर की बैट वायरसेस को स्टडी को लेकर एक अभी रिपोर्ट आई थी, उसमें जो हेल्थ मिनिस्ट्री उसकी तरफ से बताया गया कि प्रॉपर रेगुलेशन को जो है फॉलो नहीं किया गया। इनके अलावा ये स्टडी कंडक्ट करवाई गई थी national centre for biological science and Tata institute of fundamental research के द्वारा। इसमें यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के द्वारा स्टेटमेंट दी गई कि आपने पहली बात तो प्रायर परमिशन नहीं ली गई इसके लिए, इनके अलावा इसको लेकर आपने प्रॉपर जो है प्रोटोकॉल जो है फॉलो नहीं किया, सेफ्टी मेजर को लेकर एक कंसर्न है और इसमें यहाँ पर जो bio safety level 4 standard rating है ये कहीं ना कहीं आपने इनको फॉलो नहीं किया। दूसरा, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरस, जितनी भी भारत के अंदर वायरस रिलेटेड स्टडी होगी उसके अंदर मेजर इंस्टीट्यूट होगा national institute of virology lab in Pune, इसके द्वारा कंडक्ट की जानी चाहिए और इसके अंदर बहुत सारे लैप्सेस देखने को मिलते हैं। इनके अलावा नेशनल, अ, जो एन सी बी एस है यानी नेशनल जो इंस्टीट्यूट है, यहाँ पर आप देखेंगे national centre for biological science, ये बोल रहा है कि इसमें कोई प्रोटोकॉल का इश्यूज नहीं था और ये जो स्टडी है ये स्टडी, आ, कोविड नाइन्टीन को लेकर नहीं थी और बहुत पहले से स्टडी जो कंडक्ट करवाई जा रही थी। लेकिन इसमें कंसर्न ये है कि इस स्टडी के अंदर जो दो वायरसेस को लेकर, फिलो वायरसेस जिसमें इबोला और मरबर्ग, इनको लेकर स्टडी की जा रही थी, लेकिन इसमें कंसर्न ये है कि आपने बिना प्रायर परमिशन के, आ, फॉरेन फंडिंग से इनिशिएट किया या आपने स्टार्ट किया, स्टडी कंडक्ट करवाई, यहाँ पर इसी चीज़ को लेकर डिबेट है। और अगर गलती से भी एक तरीके से ओरिजिन, भारत के अंदर इस तरह के डिजीज़ जो है वो ओरिजिनेट हो जाते तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेता, इसी को लेकर बायोसेफ्टी को लेकर कुछ कंसर्न है और एक प्रोटोकॉल या फंडिंग को लेकर भी एक इश्यूज है कि आपने जो ये इनिशिएट किया इसको लेकर प्रायर परमिशन होनी चाहिए थी। इसके बाद सेकेंड आर्टिकल है the debate around gain of function research करके एक आर्टिकल दिया गया है। इसके अंदर आर्टिकल के अंदर जो, अ, डिस्कशन किया गया है कि do the benefits of such studies on possible future therapies outweigh the risk of pathogen escaping from labs करके एक आर्टिकल दिया गया है। यहाँ पर आर्टिकल में डिस्कशन किया गया कि अभी पूरी दुनिया के अंदर कोविड नाइन्टीन कहाँ से आया इस चीज़ को लेकर डिबेट हो रहा है, लैब लीक थ्योरी या ओरिजिन थ्योरी उसको लेकर भी डिबेट हो रहा है, लेकिन इस तरह के जो रिसर्च होंगे उसका क्या इंपॉर्टेंस है उस चीज़ को लेकर यहाँ पर डिस्कशन है कि वुहान इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी से क्या ये स्टडी हुई या क्या वायरस ओरिजिन हुआ, लेकिन वहाँ पर एक वर्ड यूज़ किया जा रहा है gain of function research on corona virus करके एक आर्टिकल दिया गया, ये एक वर्ड यूज़ किया जा रहा है। गेन ऑफ फंक्शन रिसर्च का मतलब क्या है, वायरोलॉजी के अंदर गेन ऑफ फंक्शन रिसर्च का मतलब है ये इन्वॉल्व करता है deliberately alerting an organism in the lab और जो अल्टर करता है एक जीन को इंट्रोड्यूस करता है म्यूटेशन को इन पैथोजन। इसके अलावा इसमें स्टडी को लेकर उसकी ट्रांसमिसिबिलिटी कितनी है, वायरुलेंस कितनी है, इम्यूनोजेनिसिटी कितनी है, उन सब चीज़ों को लेकर एक तरीके से स्टडी किया जाता है और इसी को लेकर बताया जाता है कि गेन ऑफ फंक्शन रिसर्च ये इन्वॉल्व करता है। इसकी ट्रांसमिसिबिलिटी सबसे इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा ये जो सब किया जाता है जेनेटिकली इंजीनियरिंग के द्वारा, वायरस को जेनेटिकली इंजीनियरिंग किया जाता है। इसके अलावा ये डिफरेंट मीडियम्स के अंदर ग्रो होता है और इस टेक्निक को सीरियल पासेज की तरह जो है बोला जाता है। इसी तरीके से लॉस ऑफ फंक्शन भी होता है, यहाँ पर आप देखेंगे, राइट। उसी चीज़ को लेकर डिबेट है कि ये जो डिबेट है गेन ऑफ फंक्शन रिसर्च, इसका क्या पर्पज़ है और क्या मतलब है, क्योंकि इस टाइम पूरी दुनिया के अंदर कोविड नाइन्टीन के ओरिजिन को लेकर जो डिबेट एंड आर्ग्यूमेंट्स हो रहे हैं कि पूरी दुनिया में कोविड नाइन्टीन कहाँ से ओरिजिन हुआ, उसी चीज़ कॉन्टेक्स्ट में ये भी इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा लास्ट इस पेज पे आप देखेंगे डेल्टा प्लस जो है एक तरीके से इमर्जिंग पब्लिक हेल्थ थ्रेट की तरह। डेल्टा प्लस बेसिकली क्या है, कोविड नाइन्टीन का एक वेरिएंट्स है, उसी में डेल्टा प्लस भी एक वेरिएंट्स होगा और पूरी दुनिया के अंदर कोविड नाइन्टीन के जो अलग-अलग वेरिएंट्स हैं इसको लेकर कंसर्न इसलिए है क्योंकि वैक्सीन कितनी इफेक्टिवली काम करेगी कि नहीं करेगी, उन सब चीज़ों को लेकर भी डिबेट हो रहा है। तो बहुत सारे जो वायरस है उनको वेरिएंट्स दिए गए हैं, जिसमें gamma variants, beta variant, alpha या डेल्टा वेरिएंट्स, इस तरह के वेरिएंट्स नाम दिए गए हैं। और इन्हीं में कंसर्न ये है कि जो अब तक सैंपल्स लिए गए हैं उसमें डेल्टा वेरिएंट्स के जो सैंपल्स हैं उसमें बड़े लेवल पर इंडिया में देखने को मिलता है। कई बार पहले जो नेम किया जाता था इंडियन वेरिएंट्स वो हटा दिया गया, अब इनको डेल्टा, बेटा इस तरह के वेरिएंट्स आपको नज़र आएंगे, इस तरह के नेम आपको नज़र आएंगे। ये कंसर्न इसलिए है क्योंकि किसी भी वेरिएंट्स में कि जो वायरस है उसके वेरिएंट्स कैसे इफेक्टिवली काम कर रहे हैं या कैसे म्यूटेशन कर रहे हैं उसको लेकर इम्पोर्टेंट है, क्योंकि एंटीबॉडी जो होंगी यानी जो वैक्सीन हम देखते हैं भारत के अंदर इस टाइम कोविशील्ड और कोवैक्सीन, इनको परमिशन है। इसके अलावा स्पुतनिक फाइव को रोल आउट होना भी एक तरीके से इनिशिएट होना शुरू किया होगा और दूसरी वैक्सीन भी भारत के अंदर रोल आउट होगी। लेकिन इन वैक्सीन की एक तरीके से एफिकेसी कितनी होगी जब वेरिएंट जो है म्यूटेट करेगा, वेरिएंट जो है अलग-अलग वैरायटीज़ के अंदर अपने आप को डिवाइड करेगा, उस कॉन्टेक्स्ट में ज़रूरी है इनके बारे में और स्टडी करना। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने वेरिएंट ऑफ कंसर्न में आप देखेंगे अल्फ़ा, बीटा, डेल्टा और गामा वेरिएंट्स को वेरिएंट ऑफ कंसर्न एक तरीके से कंसर्न के रूप में कंसिडर किया है। इसी चीज़ को लेकर डिबेट्स है कि आने वाले टाइम में इन म्यूटेशन के ऊपर कितना इफेक्टिव होगी वैक्सीन और उसकी एफिकेसी कितनी होगी। डेफिनेटली इफेक्टिव है एंटीबॉडी जो डेवलप करती है, लेकिन परसेंटेज की बात करते हैं वो अलग-अलग हो सकती है अलग-अलग वेरिएंट्स पर।
इसके बाद लास्ट जो इन्फॉर्मेशन है पेज नंबर ट्वेल्व पे, पेज नंबर ट्वेल्व पे एक ही इन्फॉर्मेशन आपके लिए है और नाटो के बारे में बताया गया है। नाटो बेसिकली क्या है, अमेरिका द्वारा एक ट्रांस अटलांटिक मिलिट्री अलायंस था जो शुरू किया गया था और स्टार्ट किया गया था सोवियत यूनियन यानी रशिया से रशिया जो पहले लीड करता था कई सारे सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ को, उसी या यूरो ईस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज़ को, उसी का एक पार्ट था, उसी को काउंटर करने के लिए जो शुरू किया गया था। लेकिन अब जो इसका शिफ्ट है वो चेंज हो रहा है चाइना की तरफ। इसी को लेकर डिबेट जो है वो इसमें देखने को मिला है। और अभी नाटो की जो समिट हुई थी उसके अंदर भी चाइना को एक मेजर कंसर्न के रूप में या मेजर चैलेंज चैलेंजिंग कंट्री के रूप में जो कंसिडर किया गया, उन सब चीज़ों के बारे में यहाँ पर डिस्कशन किया गया। इसके अलावा इसमें बहुत डिटेल से बताया गया। अगर आपके पास थोड़ा टाइम हो तो ज़रूर एक बार इस आर्टिकल को देख लेना ताकि एक कंसेप्ट जो और ज़्यादा आपका क्लियर हो नाटो के कॉन्टेक्स्ट में, ठीक है। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी आज के the Hindu newspaper से। थैंक यू ऑल, जय हिंद।